तो बच्चों सबसे पहले एक बात बताओ, क्या कभी वाटर पार्क गए हो? क्या कभी स्कूल की पिकनिक में गए हो और वेव्स के मजे लिए हैं? क्या कभी रेन डांस किया है? क्या कभी पूल डांस किया है आप लोगों ने? और किया होगा तो कमेंट जरूर से करना। तो आज का लेक्चर है हमारा सिक्स स्टैंडर्ड, आज का लेक्चर है हमारा six standard geography six chapter, जो कि है importance of ocean. Okay, so importance of ocean, ocean क्या? महासागर। ओशन क्या होते हैं? महासागर, सबसे बड़े समुद्र। ओके, सो इस चैप्टर का ये है हमारा लेक्चर नंबर वन और हम इस चैप्टर में बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजों के बारे में देखने वाले हैं, समुद्र से रिलेटेड, ठीक है, बीच से रिलेटेड। बीच पे तो गए होंगे आप लोग, और जो लोग अलग-अलग स्टेट्स में रहते हैं वो लोग पिकनिक के मजे जरूर से लिए होंगे, ठीक है। स्कूल पिकनिक जाती है, जनवरी के टाइम पे जाती है, आप लोग जरूर से गए होंगे और बहुत ज्यादा मजे किए होंगे। तो सोचो कि छोटे से पूल में, छोटे से वाटर पार्क में आप लोगों को जब इतना मजा आता है, स्विमिंग पूल में जब इतना मजा आता है, तो आप लोगों को अगर समुद्र में डाला गया तो कितना मजा आएगा। अनलिमिटेड स्पेस और अनलिमिटेड वाटर के बीच में अगर आप लोगों को रखा गया तो कितना मजा आएगा, आएगा कि नहीं मजा? तो इसी टॉपिक के बारे में हम डिटेल में देखने वाले हैं इस चैप्टर में। ओके, सो चलो आगे बढ़ते हैं। और आप लोगों को पता है क्या कि हमारे पास कितने ओशंस है, कितने टाइप के ओशंस होते हैं? हमारे पास फाइव टाइप ऑफ ओशंस होते हैं। ओके, एंड वो कितने बड़े एरिया में है, कितने स्क्वायर किलोमीटर में है, वो हमें यहाँ पे दिया गया है। ओके, आपके टेक्स्ट बुक में भी दिया हुआ है, आप उसको डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हमारे पास कितने ओशंस है, फाइव टाइप ऑफ ओशंस है। ओके, सो सबसे पहले पैसिफिक ओशन है। ओके, सो पैसिफिक ओशन सबसे बड़ा है, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा ये अमाउंट, ये एरिया आप लोगों को दिख रहा होगा, एरिया स्क्वायर किलोमीटर आप लोगों को दिख रहा होगा। तो इतना ज्यादा बड़ा है ये हमारा Pacific Pacific ocean. Okay, then क्या दिया हुआ है हमारे पास? Atlantic Ocean, then Indian Ocean and Southern Ocean, then Arctic Ocean. ये इतने सारे टाइप के हमारे पास क्या है, ओशंस है। और इन सारे को छोड़ो, हम बस क्या स्टडी करने वाले, ओशंस के बारे में स्टडी करने वाले एंड उनके इंपॉर्टेंस को हम देखने वाले हैं इस चैप्टर में। ओके, सो आप इस टॉपिक को आराम से बैठ के एक बार पढ़ लो, ताकि आपको बस पता चले कि हमारे पास फाइव टाइप ऑफ ओशंस है एंड वो कितने एरिया में बसे हुए, मीन्स कि कितने कितना ज्यादा एरिया उनके पास है। ओके, then क्या आपको बोला गया है, अब आपको पता है हमारे पास पीने का पानी कितना कम है और ओशन का पानी कितना कितना ज्यादा है। अब आप लोगों ने पिछले स्टैंडर्ड में, मीन्स कि अभी आप सिक्स स्टैंडर्ड में हैं, ओके, तो आप लोगों ने फिफ्थ स्टैंडर्ड में जरूर से देखा होगा हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर क्या होता है? हाइड्रोस्फीयर वो होता है जिसमें सारे वाटर बॉडीज कंटेन करता है। हाइड्रोस्फीयर क्या करता है? सारे वाटर बॉडीज कंटेन करता है, जैसे कि आप लोगों ने सीज, लेक्स, बहुत सारे ऐसे रिवर्स, बहुत सारे जितने भी हमारे वाटर रिलेटेड जितनी भी चीजें, जैसे सी हो गया, समुद्र हो गया, लेक्स हो गए, रिवर्स हो गए, ये सारे किस में आते हैं? हाइड्रोस्फीयर में आते हैं। ओके, सो हमारे हाँ पूरे अर्थ पे वाटर कितना परसेंट है, ठीक है, वाटर हमारे पास कितना परसेंट है देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा 97.3% हमारे पास क्या है, वाटर है। सोचो इतना ज्यादा वाटर है, और ये क्या है, ओशन, समुद्री वाटर है। ओके, और सिर्फ हमारे पास कितना पानी है, उसमें से पीने वाला 3% पानी है। ठीक है, तो पानी को बचाओ भाई, इससे समझ में आता है कि पानी को बचाना है। ओके, तो ये पानी पी सकते हो क्या? नहीं पी सकते। समुद्र का पानी बहुत ज्यादा खारा होता है, तो ये समुद्र का पानी खारा क्यों होता है, इस चीज के बारे में भी हम नेक्स्ट टॉपिक में जरूर से डिस्कस करने वाले हैं। ओके, चलो अब आप लोगों को एक छोटा सा और बहुत ही अच्छा सा एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है। ठीक है, अभी ओशन के बारे में देखा, ओशन में क्या होता है और उसका पानी हम क्यों नहीं पी सकते हैं। कभी टेस्ट किया है? कभी गए हो आप समुद्र में? अगर आप बहुत आ, दूसरे स्टेट्स में रहते होंगे जहाँ पे समुद्र नहीं होते हैं, बीचेस नहीं होते हैं, तो कोई बात नहीं, कभी मुंबई घूमने आ जाओ, कभी गोवा घूम के आ जाओ, तो वहां पे आप लोगों को दिखेगा क्या? समुद्र, बीचेस दिखेंगे, अनलिमिटेड बीचेस दिखेंगे। आप मुंबई आ जाओ, आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। ठीक है, तो उन बीचेस पे जाओ, खेलो कूदो, मजे करो, और एक बार जरा पानी भी टेस्ट करके देखो कितना ज्यादा नमकीन होता है वो पानी, हम थोड़ा भी पी नहीं सकते, हमें वोमिटिंग हो जाएगा। ओके, सो ये पानी इतना नमकीन क्यों होता है? और इसमें से हम नमक भी निकालते हैं, और ये नमक हमारी लाइफ में कितना ज्यादा जरूरी है, है कि नहीं? आयोडीन है नमक में, ठीक है, तो बहुत ज्यादा यूजफुल है कि नहीं? तो अब एक आपको एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, आपको एक टास्क देती हूं मैं कि आप क्या करो, अपने घर में एक बाउल लो, ओके, एक बाउल लो, उसमें आप थोड़े से पोहे डालो, ठीक है, पोहे डालो, पोहे पता होंगे आप लोगों को, तो पोहे चिवड़ा वगैरह बोलते हैं ना उसे, वही पोहे डालो आप उसमें थोड़ा सा। उसके बाद उसमें ऑयल डालो, ठीक है, वन टीस्पून ऑयल डालो।
सॉरी, वन टीस्पून ऑयल डालो। उसी के साथ साथ मिर्ची डालो, टमाटो डालो, जैसे भेल बनाते हैं ना वो सारी चीजें डालो, मिर्ची डालो, टमाटो डालो, प्याज डालो, ऑनियन पता होगा आप लोगों को, तो ये सारी चीजें डालो एंड अपनी मम्मी को टेस्ट कराओ या पापा को टेस्ट कराओ। ओके, उसी के साथ साथ एक दूसरे बाउल में ये सारी चीजें डालो, बट इसके साथ साथ नमक भी डालो, ठीक है। इसके साथ साथ क्या डालना है, नमक भी डालना है। ओके, तब उनको फिर से टेस्ट कराओ, तो वो कौन सा अच्छा बोलेंगे और कौन सा उनको ज्यादा टेस्टी लगेगा। आप भी जरूर से टेस्ट करना और आपको भी कौन सा ज्यादा अच्छा लगा और कौन सा ज्यादा टेस्टी लगा वो जरूर से बताना, ठीक है। तो कौन सा लगेगा हमें ज्यादा टेस्टी? नमक वाला टेस्टी लगेगा। क्यों? क्योंकि नमक के बिना हम कितनी भी चीजें क्यों ना डालें, हमें टेस्ट नहीं आता, हमें कुछ अच्छा नहीं लगता, वो फ्लेवर नहीं आता, ठीक है। तो दोनों में क्या डिफरेंस हो जाता है कि इसमें हम नमक जो डालते हैं वो हमें ज्यादा बेटर लगता है खाने में, विदाउट नमक वाला हम नहीं खा सकते, ठीक है। तो इस तरह की चीजें आप लोगों को बताई हुई है इस एक्सपेरिमेंट में। ओके, सो नमक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे रोज के खाने पीने की चीजों में, हमारे डेली लाइफ की जो चीजें होती है उन चीजों में नमक सबसे ज्यादा यूजफुल होता है। ओके, देन आपको अगेन एक और एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, ठीक है। अब नमक तो डालना हमारे लिए कितना ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। तो अब ये नमक आता कहाँ से है और ये नमक बनता कैसे है, आ रहा होगा डाउट, बट बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा क्योंकि आजकल डिजिटल जमाना है, सबको पता होता है कि कैसे नमक आता है। तो आप लोगों ने देखा होगा समुद्र में से नमक को निकाला जाता है, ठीक है। तो ऐसा एक एक्सपेरिमेंट आपको घर पे भी करके देखना है। कैसे, चलो देखते हैं कि ये एक्सपेरिमेंट आप घर पे कैसे कर सकते हैं। ओके, सो दो, दो नहीं, एक प्लेट ले लो। ओके, प्लेट ले लो मीन्स कि स्टील का प्लेट ले लो, ठीक है। स्टील का एक प्लेट ले लो, स्टील का प्लेट आप लोगों के पास होगा ही, और उसमें वाटर डालो। और कौन सा वाला वाटर डालोगे? बोरवेल का वाटर, मीन्स कि जो बोरिंग का पानी होता होगा आपके यहाँ पे आता होगा, जो नहाने का पानी यूज करते हैं हम लोग और पीने के लिए अलग से यूज करते हैं बिस्लरी का वाटर, ठीक है। तो उसमें से जो बोरवेल का वाटर होगा, बोरिंग का पानी होगा, उसको आपको क्या करना है, उस प्लेट में रखना है, ठीक है। उस प्लेट में रखो उसको और उसे डाल दो बाहर धूप में। <coughs> सॉरी, थोड़ा सा पानी पी लेती हूँ मैं, उसके बाद एक्सपेरिमेंट को अच्छी तरह से देखेंगे।
तो चलो ठीक है, एक प्लेट ले लिया हमने, उसमें हमने क्या भरा, उसमें हमने वाटर को वाटर को भर दिया। ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं भरना है, लिमिटेड अमाउंट में भरना है, क्योंकि प्लेट आपका कैसे होता है, इस तरह से होता है। मैंने बाउल बना दिया, आप लोगों को पता है ना मेरी ड्राइंग बहुत ज्यादा अच्छी है। <laughs> तो ठीक है, समझ के रखो, प्लेट में वाटर रखो और फिर क्या करना है, आपको जाना है घर के बाहर, और जब धूप निकलती है, जैसे दस बजे के करीब या नौ बजे के करीब, आपको उसको ले जाके, उस प्लेट को ले जाके, आपके पास अगर छत होगा तो छत में रखो, या फिर जिस भी जगह पे बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से धूप आता होगा ऐसी जगह पे आपको जाके क्या रखना है, उस प्लेट को रख देना है। ओके, प्लेट रख दोगे, फिर उस प्लेट को इतने टाइम के लिए छोड़ो, इतने टाइम के लिए छोड़ो जब तक उसका सारा वाटर इवेपोरेट ना हो जाए। ठीक है, जब तक उसका सारा वाटर, <laughs> ये क्या हो रहा है मेरे साथ, गिरते गिरते बच गई मैं। सो, इवेपोरेट ना हो जाए जब तक उसका सारा वाटर, इवेपोरेट का मतलब क्या होता है, गायब, मीन्स कि अवशोषित, उसको हिंदी में बोला जाता है अवशोषित, मीन्स कि वो आ, हमारे एनवायरनमेंट में आ, गायब ना हो जाए, उसको उसको ही बोला जाता है इवेपोरेट। ओके, सो जब तक वो क्या हो जाए, अवशोषित ना हो जाए, वो गायब ना हो जाए, सारा वाटर गायब ना हो जाए, तब तक उस प्लेट को आपको लेके नहीं आना है। ठीक है, कभी आपने बोरवेल का वाटर टेस्ट किया है? I hope so कि बहुत सारे बच्चों ने गलती से टेस्ट कर लिया होगा, मैंने भी पी लिया था एक बार गलती से, बट मुझे बहुत ज्यादा गंदा लगा था। तो उसमें आप लोगों को बहुत थोड़ा सा अमाउंट ऑफ आपको आपको क्या लगेगा, नमकीन सा लगता होगा, शायद से आपको लगता होगा, अगर आपके यहाँ पे बहुत अच्छा पानी आता होगा तो नहीं लगता होगा, बट उसमें भी थोड़ा सा अमाउंट क्या होता है, नमक का होता ही है। ठीक है, उसको सप्लाई किया जाता है बट फिर भी उसमें नमक रह जाता है। तो उसको आप टेस्ट करके देखोगे, अभी भी आपके घर में होगा तो फटाफट से जाके एक बार पी के आ जाओ, <laughs> मजा आएगा। तो उसको टेस्ट करोगे ना तो आपको लगेगा कि उसमें नमकीन सा आपको थोड़ा थोड़ा सा आएगा, उसका फ्लेवर नमकीन नमक नमक सा आपको लगेगा, मुंह में फील होगा। ठीक है, फिर उसके साथ साथ आप पीने का पानी जो होगा आपके घर पे, आ, ये बिस्लरी का वाटर जो होगा आप पीते होंगे, वो वाला आरओ का वगैरह का वाटर जो होगा वो आप पियोगे तो उसमें पूरी तरह से नमक को खत्म कर दिया जाता है, बट फिर भी थोड़ा अमाउंट ऑफ नमक उसमें होता ही है। ठीक है, थोड़ा सा सॉल्ट उसमें होता ही है, बट वो हमें फील नहीं होता, वो हमें टेस्ट नहीं होता। ठीक है, तो आपको क्या समझना है कि वो जो बोरवेल का जो वाटर आपने लिया था उसको आपने रख दिया इवेपोरेट होने के लिए, गायब होने के लिए, उसका सारा पानी अवशोषित होने के लिए बाहर के एनवायरनमेंट में धूप उसको क्या करता है, सोख लेता है पूरी तरह से। ठीक है, तो जब तक वो सोख ना ले पूरा तब तक आपको उस प्लेट को हटाना नहीं है। फिर जब वो पूरी तरह से गायब हो जाए उसका पानी, तब उसको क्या करो, उठा के लेके आओ घर पे, और जब आप उसको देखोगे स्टील के स्टील के प्लेट में लेके जाना आप, ओके, सो स्टील के प्लेट से आप लेके आओगे तो आपको थोड़ा थोड़ा सा उसमें क्या मिलेगा? नमक मिलेगा, ठीक है, नमक मिलेगा आपको थोड़ा थोड़ा सा। वो कैसा रहेगा? नमक नमक सा हो जाएगा उसमें, आ, जैसे व्हाइट पाउडर होता है उसी तरह से आपको उसमें दिखेगा। बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ नहीं दिखेगा, थोड़ा सा दिखेगा, बट आपको दिखेगा जरूर से। तो ये एक्सपेरिमेंट आप करोगे तो आपको सच में अच्छी तरह से मिलेगा। मैंने भी किया है मेरे बचपन में जब मैं सिक्स स्टैंडर्ड में थी, तो आप लोग भी करके जरूर से ट्राई करना। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि उसमें क्या होता है, उसमें नमक होता है एंड वो सारा पानी अवशोषित करने के बाद, वो सारा पानी इवेपोरेट करने के बाद उसमें से नमक वापस से निकल जाता है, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि वाटर में कितना अमाउंट ऑफ नमक होता है। ओके, सो इसके आगे हमें और भी चीजें देखनी है कि इसमें हमारे समुद्र में, हमारे ओशन में नमक आता कहाँ से है, ठीक है, नमक आता कहाँ से है और नमक कितना ज्यादा आ, कैसे बनता है, नमक कौन सी कौन सी चीजों से बन जाता है हमारे ओशन में, और हमारे ओशन में और भी क्या क्या चीजें होती है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। ओके, सो ये दोनों एक्सपेरिमेंट आपको करना कंपलसरी है सारे बच्चों के लिए, ठीक है। चलो, तो अब इसके आगे का टॉपिक जो है किसके बारे में, ओशन के बारे में, वो हम डिस्कस करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। और अगर आप लोगों को लेक्चर अच्छा लगा हो, सारे एक्सपेरिमेंट समझे होंगे और टॉपिक समझे होंगे, तो प्लीज वीडियो को क्या करना है, लाइक जरूर से करना है, सब्सक्राइब जरूर से करना है एंड अपने सारे फ्रेंड्स से शेयर भी जरूर से करना है और अच्छे अच्छे कमेंट भी करना है। ओके, और अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।